नाज़रीन, अभी की जो बड़ी खबर है वो स्कूल से रिलेटेड है। अगरचे यहाँ पर अभी भी दर्जा हरारत में कुछ भी कमी जो है वो जो रिकॉर्ड नहीं की जाई की जा रही है। उसमें टेम्परेचर कल भी यहाँ पर चौंतीस डिग्री हुआ था और आज भी लगभग सेम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। और इसी बीच डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से एक बड़ा ऑर्डर जो है वो सामने आया है स्कूल्स के मुतलिक। अब जो स्कूल्स है उनकी टाइमिंग चेंज की गई है, उसमें विद इन स्कूल लिमिट्स जो म्यूनसिपल लिमिट्स के अंडर स्कूल आते हैं उनकी टाइमिंग अब नौ से तीन बजे तक रहेगी। और यहाँ पर ये ऑर्डर जो है इम्प्लीमेंट होगा बारह अगस्त से, यानी कि मंडे से अब ये ऑर्डर इम्प्लीमेंट हो जाएगा। चाहे वो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल्स हो, उनके लिए अब जो म्यूनसिपल हदूद में यानी कि within the limits of municipal जो लिमिट्स में स्कूल आते हैं उसमें अब नौ से तीन बजे तक अब स्कूल टाइमिंग रहेगी। वही जो म्यूनसिपल हदूद से बाहर स्कूल्स आते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, उनके लिए अब दस से चार बजे तक स्कूलिंग ऑन रहेगी। अगरचे यहाँ पर पिछले कई एक दिनों से पेरेंट्स ये डिमांड कर रहे थे कि स्कूल टाइमिंग जो है वो चेंज होनी चाहिए। आज डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से उसमें संज्ञान लेकर आज एक नया ऑर्डर जो है वो जारी किया गया है और उसमें अब स्कूल टाइमिंग जो है वो चेंज की गई है। जिस तरह से मैंने अभी कहा कि नौ से तीन बजे तक जो म्यूनसिपल हदूद में स्कूल आते हैं, चार से दस से चार तक जो म्यूनसिपल हदूद से बाहर स्कूल्स आते हैं। और यहाँ पर अभी भी अगर देखेंगे तो दर्जा हरारत बिल्कुल उसी तर्ज का बना हुआ है, तैंतीस चौंतीस के आसपास ही यहाँ पर टेम्परेचर आज भी रिकॉर्ड किया जा रहा है और पिछले कई एक दिनों से बिल्कुल टेम्परेचर यही है। अगरचे थोड़ी सी नरमी जो है, हल्का सा हम कह सकते हैं कि नरमी मौसम ने दिखाई है और उसके पेश नज़र यहाँ पर पेरेंट्स कहीं एक डिमांड कर रहे थे कि स्कूल टाइमिंग में चेंज किया जाए और आज यहाँ पर डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से जो ये ऑर्डर आया है उसमें कहीं एक कॉर्नर्स की तरफ से इसमें खुशामदीद किया गया है। उसमें सबसे पहले हम पेरेंट्स की बात करेंगे तो पेरेंट्स ने काफ़ी ज़्यादा इस ऑर्डर को सराहा है, क्योंकि बड़े छोटे छोटे बच्चे जो है अपनी गाड़ी का इंतज़ार हमने देखा कि सड़कों पर करते हुए नज़र आ रहे थे। करीब करीब अगर आठ बजे स्कूल ऑन रहता था तो उनको तैयार करने में एक घंटा आधा घंटा लग जाता था, यानी कि सात छः बजे से ही उनको उठाना पड़ता था। फिर उनके खाने पीने का इंतज़ाम, जो यूनिफॉर्म लगाने का और उसके बाद सड़क पर उस गाड़ी का इंतज़ार करना जो स्कूल बस उनके लिए आती थी। तो यहाँ पर एक वेलकम स्टेप यहाँ पर पेरेंट्स की तरफ से माना जाता है और ख़ासकर जिनके छोटे बच्चे हैं उन्होंने यहाँ पर गवर्नमेंट का यानी कि डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन का शुक्रिया अदा करते हुए उनको कहा है कि इसमें जो टाइमिंग अब रखी गई है यह बिल्कुल अच्छी टाइमिंग रखी गई है। आपको मैं बताऊं कि पिछले जो ऑर्डर में ये था कि सात बजे यहाँ पर स्कूल यानी कि साढ़े सात से आठ बजे तक स्कूल पहुंचना होता था और दोपहर के वक्त ही यहाँ पर स्कूल बंद होते थे। अभी भी अगरचे टेम्परेचर में ज़्यादा नरमी तो नहीं देखी जा रही है, एक दो डिग्री जो है हल्की सी यहाँ पर हल्का सा यहाँ पर जो टेम्परेचर में डाउन फॉल देखा जा रहा है, लेकिन अभी भी हम कह सकते हैं कि शिद्दत की शिद्दत की गर्मी अभी भी पड़ रही है, उसमें ज़्यादा ह्यूमिडिटी है और उसमें यहाँ पर जिस तरह से।
जो डॉक्टर साहिबान है या दीगर जो मौसम से रिलेटेड जो लोग हैं या मौसम को देखने वाले लोग हैं, वो ये कहते हैं कि यहाँ पर जिस तरह से बच्चों को ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत है, क्योंकि डिहाइड्रेशन के कारण यहाँ पर पिछले कई एक दिनों से हमने स्कूल्स में देखे कि कहीं एक बच्चे जो है वो बेहोश भी, अनकॉन्शियस भी हुए। लेकिन आज अगरचे यहाँ पर थोड़ी सी हल्की सी नरमी जो है मौसम में देखी जा रही है, लेकिन अभी भी डॉक्टर साहिबान ये बताने पर मजबूर है कि यहाँ पर डिहाइड्रेशन के कारण कहीं एक जो बच्चे हैं वो अनकॉन्शियस होते हैं, इसलिए पानी देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसमें नींबू पानी के अलावा यहाँ पर जो फ्लूइड्स है वो बच्चों को भरपूर मयार में दिया जाए। और आज जिस तरह से अभी गवर्नमेंट की तरफ से आर्डर आया है, उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉर्नर से सराहा गया है, उसमें खासकर पेरेंट्स ने राहत की सांस ली है। फिरदौस जाना वानी, JK News Today, Srinagar.